भारत का विश्व शक्ति के रूप में उदय 48 घंटे पहले तक रूस भी यही बोल रहा था कि जो देश चीन में जाँच की बात करेगा, रूस उस देश की भी जाँच करेगा। लेकिन अमेरिका ने जहाँ एक तरफ़ से अपने सारे सहयोगी देशों को एकजुट किया, वही रूस को मनाने की ज़िम्मेदारी भारत को दी गई। और आज की बैठक में रूस ने चीन के कदमों के नीचे से ज़मीन हटा दी और जाँच से संबंधित ऑस्ट्रेलिया के प्रस्ताव का को स्पॉन्सर बन गया। बहुत बड़ी कूटनीतिक कूटनीतिक जीत है भारत की, इसकी कल्पना भी असंभव थी। और अमेरिका समेत सारे <coughs> सारे पश्चिमी देश भारत की इस बात के लिए प्रशंसा कर रहे हैं और आज भारत दुनिया की इकलौती वह महाशक्ति है जिसके अमेरिका और रूस से एक समान घनिष्ठ संबंध है, जो अपने दम पर इन दोनों देशों की विदेश नीति बदलवाने की क्षमता रखता है। क्या कभी आपने कल्पना की थी कि भारत उसी स्थिति में होगा जहाँ रूस जैसा देश अपनी विदेश नीति या वैश्विक नीति भारत के कहने पर 48 घंटे के अंदर पूरी तरह पलट दे? भारत ने यह कर दिखाया। हाल ही में चीन रूस के समर्थन के दम पर भारत की सीमा क्षेत्रों में चहलकदमी कर रहा था, भारत पर दबाव बनाने की कोशिश कर रहा था, लेकिन आज भारत ने विश्व मंच पर चीन को अकेला और एक किनारे कर दिया। आज की जो ये घटना है, इसके बाद से पाकिस्तान में बेचैनी और बौखलाहट बेहद ज़्यादा बढ़ जाएगी। उनके ऊपर अस्तित्व का संकट बन जाएगा, क्योंकि भारत अब चीन के कर्मों की सज़ा पाकिस्तान को देना शुरू करेगा। और चीन के खिलाफ यह पहली कूटनीतिक जीत भारत की हुई है और यह शायद भारत के इतिहास में सबसे बड़ी कूटनीतिक जीत में से एक गिनी जाएगी। जहाँ आज लगभग दुनिया के 123 छोटे बड़े देश भारत के साथ खड़े हैं। आप सभी भारतीयों को इस विजय की शुभकामनाएँ और माननीय भारत के प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी जी को धन्यवाद ऐसे सशक्त नेतृत्व के लिए जो आपने दुनिया में विश्व शक्ति के रूप में भारत को प्रस्तुत किया और लोग भारत की बात मानने को तैयार हैं। Proudly yes we make in India, proudly yes we make in India.